Udham Singh Nagar में वन्य जीवों की तस्करी का मामला सामने आया है। पुलिस ने कछुओं की खेप के साथ दो लोगों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के पास से पुलिस को दो सौ तिरानवे कछुए बरामद हुए हैं। मामला दिनेशपुर थाना क्षेत्र का है, जहां मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने तस्करों को पकड़ने के लिए अपना जाल बिछाया। पुलिस चेकिंग कर रही थी, तभी एक कार आती हुई दिखाई दी। पुलिस ने जब कार को रोक उसमें बैठे हुए लोगों से पूछताछ की तो वो घबरा गए। इससे पुलिस का उन पर शक और पुख्ता हो गया। पुलिस ने जब कार की तलाशी ली तो उसमें दो सौ तिरानवे कछुए मिले। पुलिस ने बताया कि इस मामले में दो लोगों को हिरासत में लिया गया, लेकिन इस दौरान एक आरोपी भागने में कामयाब हो गया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्त में आए दोनों आरोपी दिनेशपुर के ही रहने वाले हैं। दुर्लभ प्रजाति के कछुए पकड़ने में uttarakhand police की यह सबसे बड़ी कार्रवाई है। पुलिस ने संबंधित धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है।
सफलता मिली है। पूरे uttarakhand के इतिहास में हाईएस्ट नंबर ऑफ कछुए पकड़े गए हैं। लगभग 290 प्लस, 290 प्लस, 293, दो सौ तिरानवे, मतलब एक एंडेंजर्ड स्पीशीज का प्रजाति का कछुओं को पकड़ा गया है दिनेशपुर पुलिस द्वारा। काफ़ी दिन से मुखबिर से इनपुट था, तो इनपुट के आधार पर चेकिंग कर रहे थे, तो इसी के आधार पर जो है एक एक्स यू वी 500 गाड़ी जो आप मेरे बाएं देख सकते हैं, एक्स यू वी 500 की गाड़ी में कुल 6 कट्टों में 6 बड़े बड़े बोरियों में दो सौ तिरानवे, अ, मतलब, अ, एंडेंजर्ड स्पीशीज का प्रजाति का कछुओं का बरामदगी हुआ है। तो एक प्रकार की एक वन्यजीवी तस्करी के जो मामलों में सबसे बड़ी उपलब्धि आज, अ, उपलब्धि आज दिनेशपुर पुलिस को हुआ है। इसके लिए मैं तहे दिल से टीम को धन्यवाद। ये सब कोई दिनेशपुर का रहने वाला, कोई ट्रांजिट
एसएसपी उधम सिंह नगर मंजूनाथ टीसी ने बताया कि गिरफ्तार आरोपियों ने पूछताछ में बताया कि ये एटा मैनपुरी उत्तर प्रदेश से कछुए लाकर गांव-गांव में जाकर हजार रुपए प्रति किलो में बेचते थे।
जानकारी में आया है कि ये जो है बहुत ही हाईएस्ट हाई रेट्स में इनको, अ, बेचते हैं और कुछ तो ऐसे मतलब एक्वेरियम के अंदर रखते हैं और काफ़ी लोग जो है इसको कंजम्पशन भी करते हैं, मतलब खाने के लिए बहुत ही ऊपर दाम पे करते हैं करके, अ, बेचा जाता है, इसकी तस्करी किया जाता है। ये प्रतिबंधित है, इस प्रकार करना प्रतिबंधित है। तो ये इस, हमारे एसओ के अनुसार जो है लगभग छः, छः लाख रुपए से भी अधिक, अ, मार्केट वैल्यू।
मिली जानकारी के अनुसार पकड़े गए आरोपी कछुए की तस्करी के लिए लग्जरी गाड़ियों का प्रयोग करते थे ताकि रास्ते में बैरियर्स चेक पोस्ट पर रोका न जाए। इस बार भी ये एटा मैनपुरी से अनेक बॉर्डर बैरियर चेक पोस्ट को पार करके गए थे, लेकिन दिनेशपुर पुलिस टीम ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। Punjab kesari tv के लिए udham singh nagar से निजामुद्दीन शेख की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।